Hello everyone, welcome to chapter two of Art and Culture NCERT of class 11th. इस चैप्टर में हम बेसिकली पढ़ने वाले हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में, जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूपीएससी के लिए, स्टेट पीसीएस एग्जाम्स के लिए, या फिर अगर आप स्कूल में हो तो भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है इसे हम बेसिकली हड़प्पन सिविलाइजेशन भी कहते हैं, ठीक है, हड़प्पन सिविलाइजेशन। अब ये जो सिविलाइजेशन थी ये स्टार्ट हुई थी थर्ड मिलेनियम बीसीई के सेकेंड हाफ में, यानी लगभग 2600 या फिर 2500 बीसी के आसपास जो है इस सिविलाइजेशन का स्टार्ट हुआ था, स्टार्टिंग हुई थी, ठीक है। तो अब इसमें जो है कि क्या कल्चर था, लोग, लोगों, लोग क्या करते थे, क्या क्राफ्ट हमें देखने को मिले हैं इस एज में, इन सभी बातों के बारे में हम इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो क्या था कि इस सिविलाइजेशन में हमें बहुत सारी जो साइट्स हैं, जैसे कि यहाँ पर मैप्स मैप में दिखा रखा है, मैंने ये मैप पेश किया यहाँ पे, तो ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का मैप है, ठीक है। अब ये जो सिविलाइजेशन थी इंडियन सब कॉन्टिनेंट के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में हमें देखने को मिलती है, ठीक है। ये जो आपको मैं सर्कल कर रहा हूँ ये, ठीक है, रेड रेड पेन से, इस ये यही एरिया जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन को डिनोट करता है, ठीक है। अब इसमें देखो जो भी जगह ब्लैक डॉट से मार्क कर रखी हैं, ठीक है, जैसे कि मोहनजोदारो हो गया यहाँ पे, ठीक है, ये मोहनजोदारो है, यहाँ पर हड़प्पा है, ये यहाँ से इंडस रिवर जा रही है, ठीक है ना। ये पाकिस्तान का एरिया है प्रेजेंट डे में तो, लेकिन अब यहाँ से देख रहा हूँ कि इंडस जा रही है, ये फाइव ट्रिब्यूटरीज हैं, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, जो यहाँ पे इंडस रिवर में मिलती हैं, ठीक है ना। तो ये जो एरिया है पूरा, ठीक है, ये जो पूरा एरिया है ना, ये है बेसिकली इंडस वैली सिविलाइजेशन का एरिया। अब इसमें जो है मेन जो सिटी है वो मोहनजोदारो है और हड़प्पा है अलॉन्ग द इंडस रिवर, ठीक है ना। अलॉन्ग द इंडस रिवर की बात कर रहा हूँ मैं। मेन जो दो सिटीज़ हम ज़्यादा सुनने को हमें मिलती हैं वो है हड़प्पा, ठीक है, और दूसरी है मोहनजोदारो। और मोहनजोदारो पे तो एक मूवी भी बनी थी, ऋतिक रोशन ने बनाई थी, मतलब he was an he was actor in that movie, ठीक है ना, मोहनजोदारो पे। आई होप आपने देखी भी होगी वो मूवी। तो क्या था कि जो ये जो सिविलाइजेशन है ना, इसमें बेसिकली बहुत सारी साइट्स हैं, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि मतलब एक ही जगह है और उसी को हम सिविलाइजेशन बोलते हैं। बेसिकली इंडस वैली सिविलाइजेशन का मतलब है कि काफ़ी सारी साइट्स जिनकी सिमिलैरिटी, मतलब जो एक एक दूसरे से सिमिलर है, यानी वहाँ पर जो जो सिविक स्ट्रक्चर है, ठीक है, जो वहाँ पे मतलब हमें रहने रहने सहने की जो स्ट्रक्चर मिले हैं, चाहे वो स्टोन का हो या फिर जो क्राफ्ट्स मिले हैं, क्राफ्ट क्राफ्ट्समैनशिप जो है, ठीक है, लोग जो चीज़ बनाते थे, जैसे कि ब्रॉन्ज की फिगर होगी या फिर कॉपर फिगर्स हो गई, ठीक है, या टेराकोटा फिगर्स हो गई, या फिर और जो उनकी जो ऑक्यूपेशंस थी वो ऑलमोस्ट सिमिलर हैं, ठीक है। मतलब रहना सहना जो है उनका उनका जो कल्चर है रहने का, ठीक है, उनकी जो ट्रेडिशंस हैं ऑलमोस्ट सिमिलर हैं एक दूसरे से। तो इसीलिए जो है, इसीलिए हम इन सभी साइट्स को, जितनी भी ये साइट दिख रही है ना, ठीक है, जितनी भी ये साइट आपको दिखाई दे रही है ब्लैक डॉट से जो ये मार्क हो रखी हैं, ठीक है ना, इस मैप में, वो सभी इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट्स हैं, ठीक है ना, और एक दूसरे से बिल्कुल सिमिलर हैं। लेकिन हम इसे हड़प्पन सिविलाइजेशन इसीलिए बोलते हैं क्योंकि इस सिविलाइजेशन में सबसे पहली जो साइट डिस्कवर हुई थी वो हड़प्पा थी, ठीक है ना। बात समझ आ रही है? पहली साइट जो थी वो हड़प्पा डिस्कवर हुई थी, इसीलिए हम इस पूरे एरिया को एक साथ में जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोल देते हैं। यानी हड़प्पा से मैचिंग मैच करती हुई सिटीज़, हड़प्पा से मैच करते हुए टाउन जिनका कल्चर, जो ट्रेडिशंस हैं, रहना सहना जो है लोगों का, वो बिल्कुल हड़प्पा से सिमिलर है। बिल्डिंग स्ट्रक्चर जो है, ठीक है, वहाँ की जो मार्केट है, वहाँ की जो पब्लिक बाथ है, ठीक है, बेदिंग एरिया जो है वहाँ का, तो वो सारा कुछ जो सिमिलैरिटीज़ हैं, ठीक है ना, इसीलिए हम इसे हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोलते हैं। चलो अब आगे चलते हैं कि यहाँ पर हमें क्या क्या मिला। देखो, स्कल्पचर्स मिले हैं, सील्स मिली हैं, पोट्री मिली है, ज्वेलरी, टेराकोटा फिगर और भी बहुत सारी चीज़ें मिली हैं जो हमें बताती हैं कि आर्टिस्टिक जो इनकी स्किल्स थी यहाँ के लोगों की, वो लाजवाब थी, ठीक है। अब यहाँ पर हमें ह्यूमन फिगर भी मिली है, एनिमल फिगर्स भी मिली हैं। जैसे कि ह्यूमन फिगर में ये देखो, ये जो दिख रही है आपको फिगर, ये ह्यूमन फिगर है। एनिमल फिगर में भी काफ़ी सारी इमेजेस हैं, जैसे स्टैचूज़ हैं, ठीक है। जैसे कि ये हो देखो, ये जो टेराकोटा फिगर है हमें वहीं पर मिली है, ठीक है ना। तो ऐसे हम आगे भी बात करेंगे इन सभी के बारे में। तो हमें दोनों तरह की, ठीक है, ह्यूमन और एनिमल फिगर्स दोनों मिलती हैं, जो कि बहुत रियलिस्ट रियलिस्टिक है नेचर में। और जो रियलिस्टिक इसीलिए है क्योंकि जो उनकी जो स्किल्स थी उस उन लोगों की, वो काफ़ी लाजवाब थी, ठीक है। अब क्या हुआ कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है, ठीक है ना, उसमें हमने अभी देखा कि इंडस रिवर जो जा रही है उसके किनारे पे दो हमें मेन सिटीज़ देखने को मिलती हैं। एक तो है हड़प्पा और दूसरी है मोहनजोदारो, ठीक है। अब ये जो है ना अर्लीस्ट एग्जाम्पल्स हैं अर्बन प्लानिंग के, ठीक है, सिविक प्लानिंग के जो हैं ये एक अर्लीस्ट एग्जाम्पल हम इन्हें कहते हैं, ठीक है ना। क्योंकि देखो इतने ढाई हज़ार मतलब ट्वेंटी फाइव हंड्रेड बी सी के आसपास भी लोग जो है इतने अच्छे से अर्बन प्लानिंग करते थे। और वो क्या करते थे मैं बताता हूँ। उनकी उनका जो ड्रेनेज सिस्टम था, ठीक है, पहली बात तो उनका जो ड्रेनेज सिस्टम था स्पेशली मोहनजोदारो का और हड़प्पा का, ठीक है, लेकिन वैसे सभी का मतलब ऑलमोस्ट सारी सिविलाइजेशन की साइट्स का, लेकिन हम अभी स्पेशली बात कर रहे हैं मोहनजोदारो और हड़प्पा की, ठीक है। तो बेसिकली क्या था कि ना यहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम जो था वो बहुत ही लाजवाब था। यानी जो एक मेन ड्रेन होती है, ठीक है, ये आ, मतलब गली की कॉमन कॉमन ड्रेन है, इसमें जो घरों की जो ड्रेन है ना, छोटी छोटी पतली ड्रेन जो है वो जाकर मिलती हैं, ठीक है। ऐसे बना रखी थी उन्होंने कि भाई यहाँ पर जैसे कि तीन घर बना दिए, ठीक है, ये तीन घर हैं, तो यहाँ पे इनकी जो ड्रेन है वो अपने मेन ड्रेन में, गली की ड्रेन में जाकर मिलती है। तो ऐसा कुछ जो स्ट्रक्चर है, लाजवाब स्ट्रक्चर जो है उन्होंने बना रखा था उस टाइम पर। और ये ड्रेन्स जो है वो फुली कवर्ड थी, ठीक है ना, फुली कवर्ड थी। और यहाँ पर इन्होंने होल बना रखे थे, जैसे कि होल बना दिया क्लीनिंग के लिए, ठीक है, क्लीन जैसे कि आजकल भी होता है, सीवर जो होते हैं, ठीक है, उनके ऊपर जो एक टाइप ऑफ एक कवरिंग लगा रखी होती है, ठीक है ना, मेटल शीट की, तो ऐसे ही उन्होंने भी कवरिंग लगा रखी थी। सोचो कि उस टाइम पर, तो मतलब ये काफ़ी बेहतरीन ड्रेनेज सिस्टम था उनका, ठीक है ना, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो है, उनके जो स्ट्रक्चर थे, उनकी जो बिल्डिंग्स थी वो ग्रिड लाइक पैटर्न में बन रखी थी, ठीक है। ग्रिड लाइक पैटर्न क्या होता है अब देखो, ग्रिड लाइक पैटर्न ऐसा होता है कि जैसे ये है, ठीक है ना, ये अब मैंने चार जैसे लाइनें बना दी, ठीक है, क्रिस क्रॉस, तो अब ये जो काट रही है ना एक दूसरे को, एक दूसरे को जो कट कर रही है, ये 90 डिग्री पे कर रही है, ठीक है ना, 90 डिग्री पे कर रही है। तो ऐसा ही ग्रिड पैटर्न था, मतलब, ठीक है ना, जैसे यहाँ पर घर हो गया, ठीक है, एक यहाँ पर घर हो गया, एक यहाँ पर हो गया, समझ रहे हो, मतलब कि ऐसे 90 डिग्री पे कटिंग वाली जो बिल्ड, मतलब उनके जो बिल्डिंग्स थी, ठीक है ना, एक दूसरे को 90 डिग्री पे काटती थी, समझ रहे हो। तो ऐसा उनका ग्रिड लाइक पैटर्न जो है ना, मतलब ग्रिड लाइक पैटर्न ऐसे ऐसे ये इस तरह का उनकी जो प्लानिंग थी, उनकी हाउसेस की, उनकी मार्केट्स की, या कोई भी उनकी जो पब्लिक मतलब पब्लिक फैसिलिटीज़ हैं, ठीक है, पब्लिक बिल्डिंग्स हैं, ठीक है ना, चाहे वो स्टोरेज फैसिलिटी हो, ऑफिस हो, जो कुछ भी हो। तो ऐसा ये जो दो चीज़ें हैं ना, ये आपको याद रखने की ज़रूरत है, ड्रेनेज सिस्टम और ग्रिड लाइक पैटर्न, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हड़प्पा और जो मोहनजोदारो थी वही सिर्फ दो इंपॉर्टेंट साइट थी, और भी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, ठीक है, जो इंडिया में है, क्योंकि मोहनजोदारो और हड़प्पा तो अभी प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है, लेकिन इंडिया में कौन सी साइट है हड़प्पन हड़प्पन सिविलाइजेशन की, वो है लोथाल और धोलावीरा जो कि गुजरात के अंदर है, राखीगढ़ी जो हरियाणा के अंदर है, रोपड़ जो पंजाब के अंदर है, कालीबंगन जो राजस्थान के अंदर है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा, मैं दिखा भी देता हूँ मैप में, ठीक है, ये कालीबंगन है, समझ रहे हो, यहाँ पर मोहनजोदारो हो गया, हड़प्पा हो गया, यहाँ पे ये रोपड़ हो गया, समझ रहे हो, ये राखी गढ़ी हो गया, ये धोलावीरा हो गया, यहाँ यहाँ पर ये सुरकोतड़ा है, सुरकोतड़ा का नाम नहीं लिख रखा यहाँ पे, ये लोथाल है, ठीक है। लोथाल के बारे में आपने सुना भी होगा कि यहाँ पे शिप्स आती थी और काफ़ी पतला जो है ये गल्फ है, तो मतलब इसके बाद यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ट्रेड होता था बेसिकली, जो यहाँ पर काफ़ी सारी वो भी मिली हैं, फैक्ट्रीज भी मिली, मतलब फैक्ट्रीज बोल सकते हो उनको, या फिर मतलब स्टोर हाउसेज बोल सकते हो, वो भी मिली हैं, ठीक है, लोथाल में। तो ऐसा कुछ उस टाइम पे आ, मतलब सीन था, ठीक है। अब बात करते हैं स्टोन स्टैचू की, क्योंकि हमें बहुत सारी चीज़ें मिली हैं, तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है, वन बाय वन देखते हैं कि हमें क्या-क्या मिला है। स्टोन स्टैचूज़ में देखो हमें जो स्टैचूज़ मिले हैं, ठीक है, चाहे वो स्टोन के हों या फिर ब्रॉन्ज के हों या टेराकोटा के हों, बेसिकली वो ज़्यादा नहीं मिले हमें, ठीक है। ऐसे नहीं कि भर भर के तादाद में मिल रहे हैं, लेकिन एक बात ज़रूर है कि वो प्योर है, रिफाइंड है, ठीक है, बहुत अच्छे से प्रिसाइजली उन्हें बनाया गया। और उसका एक अच्छा एग्जाम्पल है ये, ठीक है, ये एक जो है एक प्रीस्ट की, प्रीस्ट का स्टैचू बताते हैं कि प्रीस्ट का स्टैचू है ये, ठीक है। और एक और ऐसा ही स्टैचू है जो रेड, रेड कलर का है, रेड सैंडस्टोन, सैंडस्टोन का है, जो कि है ये वाला, ठीक है, रेड सैंडस्टोन का ये टोर्सो है, मेल टोर्सो, तो ये भी हमें मिला है, ठीक है। अब ये जो दो अच्छे एग्जाम्पल हैं, ठीक है ना, स्टैचू के, वो हमें बताते हैं कि चाहे आ, कम ही तादाद में हमें स्टैचू मिले हों, ठीक है, लेकिन वो रिफाइंड ज़रूर थे, ठीक है, प्रिसाइजली बनाए गए थे। और इससे पता चलता है कि उनकी थ्री डायमेंशनल जो उनका बनाने का एक स्किल थी वो भी एक हाई लेवल पर थी, समझ रहे हो। मतलब इतना आसान नहीं है इन चीज़ों को बनाना। अब तो चलो मशीनरी आ गई है, अब तो साइंस आगे बढ़ गई है, लेकिन उस टाइम पर इन चीज़ों को बनाना इज़ लाइक मतलब बहुत ही डिफ़िकल्ट काम था, ठीक है। तो अब इस यहाँ पर जो है ना, ये इसी फिगर के बारे में बता रखा है कि देखो जैसे कि ये शॉल है, मैं ठीक है, मैं बता देता हूँ, फीचर्स बता देता हूँ, पैराग्राफ में आपको पढ़ना हो तो पढ़ लेना बाद में। बेसिकली जो है इस, इस आदमी की जो बियर्ड देखो, ठीक है, बियर्ड जो है इसकी, इस लाइनिंग है इस बियर्ड पे, ठीक है। अब ये मुस्टैच जो है थोड़ी सी स्किन से टच हुई हुई है और बियर्ड हमें क्लियर दिख रही है, ठीक है ना, क्लियर दिख रही है। लाइन इसकी आईज जो हैं थोड़ी इलोंगेटेड हैं, नोज़ जो है, ठीक है, मतलब मीडियम, मीडियम साइज़ का नोज़ है। इसने सर पे भी कुछ जो है वो पहन रखा है, लाइक अ हेयर बैंड और समथिंग, ठीक है ना, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो और जो ये कान है उसकी ये डबल, मतलब जैसे कि ना क्या बोलते हैं, डबल वो अ, अब क्या बोलूँ यार इसको मैं, मतलब डबल फ्ला, flowery kind of, flowery kind of shape में बोल सकते हैं इसको, ठीक है। आपको दो कर्व दिख रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है ना, ऐसे। तो मतलब ये जो थोड़े से फीचर्स हैं इस स्टैचू के यहाँ पर बताए गए हैं, ठीक है ना। लेकिन बेसिकली यही है कि एक तो मेल टोर्सो जो है रेड सैंडस्टोन वाला, और दूसरा है ये बियर्डेड पीस्ट, प्रीस्ट, ठीक है ना, जो कि सोप स्टोन में बनाया गया है। ये दो अच्छे एग्जाम्पल हैं और इसी के बारे में जो है थोड़ा डिस्कस किया गया है यहाँ पर। You can have a look. Exam point of view से कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं पूछने वाले कि उस, uh, जो सोप स्टोन था उसकी जो स्टैचू था उसमें कितना नोज छोटा था, बड़ा था, कितना था, मतलब ऐसा नहीं पूछने वाले। तो जस्ट हैव अ लुक, ठीक है।
फिर इसके बाद आते हैं ब्रॉन्ज कास्टिंग पे। देखो ब्रॉन्ज कास्टिंग क्या होती है, ब्रॉन्ज कास्टिंग बेसिकली जो है इस हड़प्पन एरा को हम ब्रॉन्ज एज भी कहते हैं, ठीक है ना, ये बात भी ध्यान में रखना, इस बुक में शायद दे नहीं रखा ये बात, लेकिन ब्रॉन्ज एज भी कहते हैं हड़प्पन एज को। तो वो क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ के लोगों को जो है ब्रॉन्ज स्टैचू बनाने की नॉलेज थी। अब ब्रॉन्ज स्टैचू कैसे बनता है, ब्रॉन्ज स्टैचू जो बनता है वो लॉस्ट वैक्स टेक्निक से बनता है। लॉस्ट वैक्स टेक्निक इंपॉर्टेंट है, याद रखना। लॉस्ट वैक्स पू-, आप पूछा जा सकता है कि which civilization had the technique of lost wax to make the statues, ठीक है। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन में ये टेक्निक यूज़ होती थी, लॉस्ट वैक्स टेक्निक। ये बाद में भी यूज़ होती है, मतलब चोलास के टाइम पर भी यूज़ होती है, लेकिन अभी जो है 2500 बीसी के आसपास जो है वो हड़प्पन सिविलाइजेशन में यूज़ होती है। अब लॉस्ट वैक्स टेक्निक होती क्या है बेसिकली उसके बारे में बता देता हूँ, जो यहाँ पर एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है। अब लॉस्ट वैक्स टेक्निक में क्या होता है कि पहले जो है वैक्स होता है, ठीक है, वैक्स से आप एक मूर्ति बनाते हो, ठीक है। वैक्स से मूर्ति को बनाने के बाद में आप उसको, आप जो उसको जैसे कि ये मूर्ति बना दी वैक्स की, अब इसको, इसको कवर कर दिया क्ले से, ठीक है ना, इसको क्ले से कवर कर दिया। अब क्ले से, क्ले से कवर करने के बाद में इसमें एक सुराख करा जा, इसको, इसको हीट करा जाता है, पहले हीट, इसको हीट करा जाएगा, ठीक है, इसको हीट करा, हीट करने के बाद में जो वैक्स है वो पिघल जाएगा, तो उसको, अ, बाहर निकालने के लिए यहाँ पे सुराख किया और सुराख से जो है पूरा वैक्स जो है वो बाहर आ जाएगा, ठीक है ना। और फिर इसके अंदर जो है, अ, मोल्टन मेटल, ठीक है, मोल्टन मेटल को डालेंगे इस, इस क्या बोलते हैं क्ले के अंदर, जो क्ले थी ये क्ले से कवर कर रखा था ना, ये क्ले है, ठीक है ना, ऊपर वाली क्ले है और नीचे वाला जो है ये, ये है वैक्स, ठीक है। तो अब इसके अंदर फिर जो है इसी मोरे से, इसी होल से जो है हम इस मोल्टन, मोल्टन मटेरियल डालेंगे, मोल्टन मेटल कोई भी हो सकता है वो, ठीक है। तो उस मेटल को डालने के बाद में जो है हम इसको कूल डाउन होने देंगे, ठीक है, कूल डाउन होने देंगे। जब कूल डाउन हो जाएगा तो इस क्ले को जो है हम रिमूव कर देंगे, ठीक है। ये जो क्ले है वो रिमूव हो जाएगी, तो मतलब कि जो हमने मेटल डाला था वो उसी शेप में आ जाएगा जिस शेप में हमने वैक्स बनाया था। तो इसी तरह से जो है ना कि लॉस्ट वैक्स टेक्निक जो है वो यूज़ होती थी किसको बनाने में, ब्रॉन्ज स्टैचू को बनाने में, ठीक है, ब्रॉन्ज स्टैचू। और अच्छा एग्जाम्पल जो है इसका वो है डांसिंग गर्ल, ठीक है। डांसिंग गर्ल का जो ये एक एग्जाम्पल है वो बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है जो कि हमें देखने को मिलता है, मोहनजोदारो से मिला है वो स्टैचू, जो मैं दिखा भी देता हूँ अभी, यहाँ पे इमेज दे रखी है नीचे। ये जो स्टैचू है ना, ये डांसिंग गर्ल का स्टैचू है, ये हमें मिला था मोहनजोदारो से, ठीक है। तो अब ये जो है ब्रॉन्ज वैक्स टेक्निक से ही बनाया गया है, समझ रहे हो। तो अब ये जो डांसिंग फिगर है, ये डांसिंग गर्ल की जो फिगर है, ये तो एक होगी, चलो ह्यूमन फिगर है, लेकिन ऐसा नहीं कि जानवरों की फिगर नहीं बनाई जाती थी, जानवरों की भी बनाई जाती थी, जैसे कि बफलो हो गई या बुल हो गया, ठीक है, या गोट हो गई, तो उनकी भी जो है फिगर है कई बार ब्रॉन्ज से या फिर कई बार जो है कॉपर से, ठीक है, बनाई जाती थी। मतलब मेटलर्जी का जो काम था वो काफ़ी ऊपर उसमें था, मतलब हाई लेवल पर चल रहा था उस टाइम पर, स्पेशली ब्रॉन्ज का। और ब्रॉन्ज किससे बनता है, ब्रॉन्ज किससे बनता है, ये भी याद रखने की बात है। ब्रॉन्ज is बनता है कॉपर प्लस टिन, ठीक है। कॉपर और टिन के मिक्सचर से हमें ब्रॉन्ज मिलता है, ये बात भी ध्यान में रखना, ठीक है ना। तो अब क्या हुआ कि इसके ब्रॉन्ज के बारे में हमने बात कर ली, ब्रॉन्ज कास्टिंग के बारे में, ब्रॉन्ज कास्टिंग कहते हैं इसको। तो जो ये, अब जो सिविलाइजेशन की जो साइट्स हैं, ठीक है, उसमें हमें अलग-अलग प्रकार के जो हैं वो मेटलर्जी के ऑब्जेक्ट्स मिले हैं। जैसे कि अब कॉपर की अगर हम बात करें तो एक, एक कुत्ते की स्टैचू मिला है, ठीक है, कुत्ते जैसे कि डॉग का एक कॉपर का बना रखा है डॉग, ठीक है, जैसे और बर्ड बना रखा है, वो कहाँ मिले हैं, लोथाल में मिले हैं। अगर ब्रॉन्ज की बात करें हम, ठीक है, ये तो हो गया कॉपर की, कॉपर डॉग और बर्ड कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में ये, लेकिन अगर आप वैसे भी अगर मेंस की आंसर लिख रहे हो या फिर अगर आप स्कूल में हो आंसर लिख रहे हो, then it is, it is better to quote an example, ठीक है, कि like quote copper dog, copper dog and bird were found in Lothal, ठीक है। तो इससे आपकी नॉलेज जो है वो uh, मतलब आप एक्सप्रेस कर सकते हो, ठीक है ना, कि मतलब आपको पता है। अब ब्रॉन्ज की जो है वो बुल है, एक फेमस एग्जाम्पल है जो कालीबंगन में मिला था, ठीक है। और ये जो फिगर्स हैं, ये मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर कोई फिगर हमें हड़प्पा और मोहनजोदारो में मिल रही है तो इसका मतलब ये नहीं कि जो इंडिया में जो अभी मिल रही, इंडिया में, इंडिया की जो साइट्स हैं वहाँ पर जो स्टैचूज़ मिल रहे हैं वो किसी भी प्रकार से कम हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इंडिया की जो साइट्स हैं वहाँ पर भी लाजवाब स्टैचूज़ मिले हैं, लाजवाब ऑब्जेक्ट्स मिले हैं, ठीक है, कॉपर के भी ब्रॉन्ज के भी, ह्यूमन फिगर्स और एनिमल फिगर्स दोनों, समझ रहे हो। तो यही यहाँ पर बता रखा है। और कॉपर का जो बुल का जो मैं एग्जाम्पल जो यहाँ पर बता रखा है कालीबंगन का, वो मैं दिखा भी देता हूँ, ठीक है। ये वाला जो बुल का एग्जाम्पल है ये तो वैसे मोहनजोदारो में मिला है, लेकिन मैंने बताया कि देखो जैसे कि जो क्राफ्ट्समैनशिप जो थी वो ऑलमोस्ट सेम थी, ठीक है ना, कि मतलब अगर कोई चीज़ मोहनजोदारो में बन रही है तो मतलब देयर आर हाई चांसेस कि वो और भी साइट्स में बन रही होगी, because these sites have a similarity, ठीक है ना, in social structure, culture, cultural structure, ठीक है ना, in in the economic structure, तो सिमिलैरिटीज़ हैं इन साइट्स में सब में, ठीक है। तो देखो कि कैसे किस तरह से ये जो है ब्रॉन्ज का जो ये बुल है इसको बनाया गया होगा, ठीक है ना, मतलब किस टेक्निक से, जो लॉस्ट वैक्स टेक्निक है उसका यूज़ करके। तो आई होप कि आप मतलब अंदाज़ा लगा सकते हो उनकी स्किल्स का, ठीक है। अब यही जो ट्रेडिशन है यही हमें अब बाद में भी मिलता है, जो लेट हड़प्पन, लेट हड़प्पन टाइम और चालकोलिथिक साइट्स हैं, ठीक है, वो लाइक दाइमाबाद जो महाराष्ट्र में है, वहाँ पर भी हमें काफ़ी सारी ऐसे ही मेटल की, मेटल कास्ट मिलते हैं, ऐसे स्कल्पचर जो हैं वो मिलते हैं दोनों ह्यूमन के और एनिमल के। मतलब ये जो चीज़ है ये कंटिन्यू हुई थी बाद में, कि ऐसा नहीं कि ये रुक गई थी, हमें बाद में भी ये ट्रेडिशन जो है वो देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं टेराकोटा की। टेराकोटा फिगर्स एक और ऑब्जेक्ट है जो हमें इन हड़प्पन सिविलाइजेशन की साइट्स में भरमार रूप से मिला है, ठीक है। ये है टेराकोटा फिगर्स, यहाँ पर दिख रही होंगी, ठीक है। अब बात यह है कि देखो जो स्टोन और, स्टोन और ब्रॉन्ज के स्टैचूज थे वो काफ़ी प्रिसाइजली बनाए जाते थे, लेकिन जो टेराकोटा की फिगर्स थी वो थोड़ी सी क्रूड फॉर्म में बनाई जाती थी, मतलब कि ना ज़्यादा प्रिसाइजली नहीं बनाई जाती थी, वो इतनी प्रिसाइज नहीं होती थी जितनी ब्रॉन्ज और स्टोन के स्टैचूज होते थे, ठीक है ना, क्योंकि वो तो बहुत ही प्रिसाइजली बनाए जाते थे। टेराकोटा फिगर ठीक है रफली थोड़ा सा बना दिया, मतलब as a show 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 करने के लिए, लेकिन जो है ना उसमें एक जो प्रिसीजन होता है वो थोड़ा सा नहीं था, मतलब वो दिखाई नहीं देता था इतना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सारी जो हैं ये टेराकोटा फिगर्स ऑलमोस्ट सेम थी। कुछ साइट्स पर जो है ये थोड़ी ज़्यादा रियलिस्टिक दिख रियलिस्टिक मिली हैं, कुछ साइट पर इतनी रियलिस्टिक नहीं लग रही हैं ये, ठीक है। जैसे कि गुजरात की जो साइट्स हैं, लोथाल हो गया या धोलावीरा हो गया या सुरकोतड़ा हो गया, ठीक है, और भी जो साइट्स हैं गुजरात की या फिर कालीबंगन है जैसे, तो वहाँ पर हमें थोड़ी रियलिस्टिक मिलती हैं टेराकोटा फिगर्स। और सबसे जो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल टेराकोटा फिगर्स में है वो है मदर गॉडेस का, ठीक है। मदर गॉडेस की मैं यहाँ पर टेराकोटा फिगर दिखा भी देता हूँ जो हमें दी गई है। ये देखो, ये है जो है ना, ये है टेराकोटा फिगर मदर गॉडेस की, ठीक है। तो अब इसको कैसे बनाया गया होगा आप देख सकते हो कि इतनी प्रिसाइज तो नहीं है, मतलब ठीक है, थोड़ी सी रफली ही बना रखी है, लेकिन फिर भी बहुत बेहतरीन है, ठीक है। उस टाइम के हिसाब से अगर आप देखो तो काफ़ी लाजवाब जो है ये आर्टिस्टिक स्किल्स यहाँ पर हमें देखने को मिल रही हैं। अब आगे चलते हैं, टेराकोटा फिगर्स की बात होगी, जैसे कि मदर गॉडेस का हमने एग्जाम्पल देख लिया, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे कि ये कोई टॉय बना रखा है काइंड ऑफ, ठीक है ना, कि कोई बर्ड सा बना रखा है या फिर कोई व्हील बना रखे हैं इसके, कोई काइंड ऑफ टॉय ही है, कुछ विसल्स, कुछ विसल्स बना दी, ठीक है, टेराकोटा, टेराकोटा की, या कोई एनिमल बना दिए, बर्ड बना दिए, डिस्क बना दी, मतलब अलग-अलग प्रकार के जो चीज़ें हैं वो हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है ना, टेराकोटा की। यही यहाँ पर जो है वो बता रखा है बेसिकली, ठीक है। तो अब सील्स के बारे में बात करते हैं। देखो सील्स भी एक इंपॉर्टेंट हमें एविडेंस मिला है, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, जो कि कॉमर्शियल पर्पस के लिए मेनली यूज़ होता था, ठीक है ना। कॉमर्शियल मतलब कि लेन देन के लिए, ट्रेड के लिए, ट्रेड में यूज़ होता था, ठीक है। तो ये मेनली जो सील्स हमें देखने को मिली हैं, सील्स कैसी होती हैं, पहले सील्स दिखा, सील दिखा देता हूँ। देखो ऐसी होती हैं सील्स, ठीक है। अब ये जो सील्स हैं हमें, ये कैसी, मतलब कैसे बनती थी, किस चीज़ पे बनती थी, उसके बारे में बात करते हैं। मेनली जो हमें सील्स मिली है ना, वो, वो बनी हुई है स्टेटाइट की, ठीक है। स्टेटाइट जो है एक काइंड ऑफ मतलब एक एक रॉक है, ठीक है, रॉक बोल सकते हो आप उसको, या फिर उसको आप एक काइंड ऑफ मैडम मेटामॉर्फिक रॉक बोल सकते हो, या सोप स्टोन बोल सकते हो, कि कंसोलिडेट, कंसोलिडेटेड फॉर्म में जब वो मिलती है तो that is a soap stone, ठीक है। तो आप स्टेटाइट जो स्टेटाइट जो वो था रॉक थी, ठीक है, उसी से जो है मोस्टली हमें सील्स मिली हैं, लेकिन और भी जो हैं, और भी रॉक्स थी, और भी मतलब आ, ऐसे, ऐसे काइंड ऑफ मिनरल्स थे बेसिकली, जिनसे हमें सील्स जो हैं बनी देखने को मिली हैं। जैसे कि फायंस हो गया, टेराकोटा हो गया, एक अगेट हो गया, चर्ट हो गया, कॉपर हो गया, तो इनसे भी हमें देखने को मिली है कि सील्स जो हैं वो बनी हुई हैं। आइवरी से भी बनी हुई है, हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि आइवरी से भी बनी होती थी सील्स, ठीक है। तो मतलब काफ़ी सारी जो है मिनरल्स और स्टोन से बनी होती थी, अलग-अलग मतलब स्टोन से या मिनरल्स से, लेकिन मोस्ट ऑफ द सील्स जो हैं वो स्टेटाइट की बनी हुई हैं, ठीक है। अब इन सील्स का स्पेशलिटी क्या है कि इन पे ना एनिमल की एनिमल की फिगर्स होती थी, ठीक है। एनिमल्स की फिगर कौन कौन सी, किसी की बुल की होगी, राइनो की होगी, टाइगर, एलिफेंट, ठीक है, बफलो की, अलग अलग प्रकार के जो एनिमल हैं उनकी फिगर जो है इस पर मतलब बनाई दी, बना दी जाती थी, ठीक है। ऐसा नहीं कि मतलब एक टाइप की सील थी, अलग अलग जानवरों की फिगर सील्स के ऊपर, ठीक है। जैसे कि अब यहाँ पर जो है हमें यूनिकॉर्न, यूनिकॉर्न सील है ये, तो यूनिकॉर्न हमें देखने को मिल रहा है यहाँ पर। अब ऐसे ही कोई हाथी की किसी सील पे हाथी की फ़ोटो होगी, किसी पे शेर की फ़ोटो होगी, ठीक है ना, जैसे कि हम अभी आगे देखेंगे यहाँ पर। तो ये ऐसे जो है सील्स का बेसिकली लेना देना होता था, मतलब सील्स ऐसे बनती थी, ठीक है ना, सील्स का ऐसे डिज़ाइन होता था मतलब। तो ये जो सील्स होती थी बेसिकली ये स्क्वायर शेप में होती थी, ठीक है ना, मोस्टली तो स्क्वायर शेप में होती थी, कई बार रेक्टेंगुलर शेप में भी होती थी, जैसे कि आइवरी की होगी या फिर कॉपर जो है, कॉपर प्लेट्स होगी, ठीक है, वो कई बार स्क्वायर थी, कई बार रेक्टेंगुलर थी, लेकिन most of them were square, ठीक है, two by two square inch की, ठीक है ना, two by two square inch की ऐसे जो है सील्स होती थी बेसिकली स्टेटाइट की बनी हुई, समझ रहे हो। तो एक तरफ क्या होता था कि एक तरफ जैसे कि जानवर की फोटो, जानवर की फोटो बना दी और दूसरी तरफ जो है इनकी पिक्टोग्राफिक्स, पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट होती थी, जैसे कि ना जैसे ये कुछ सिंबल से बना दिए ऐसे, ठीक है, ऐसे कुछ सिंबल से बना दिए, तो मतलब ए, एक, एक, एक साइड में ये सिंबल्स हो गए, दूसरी साइड में ये एक जानवर की फ़ोटो हो गई, ठीक है ना, एक जानवर की फ़ोटो हो गई दूसरी साइड में, तो मतलब ऐसा, समझ रहे हो, एक तरफ जानवर एक तरफ पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट। लेकिन बात यह है कि जो स्क्रिप्ट है ना ये अब तक हमें डिसाइ-, डिसाइफर नहीं कर पाए हैं, इस ये हम ये जो चीज़ है वो अभी अब तक मतलब हमारी रह गई है कि हम इसको डिसाइफर नहीं कर पाए हैं कि इस पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट का मतलब क्या है, ये कहना क्या चाह रही है, ठीक है। तो यही कुछ है यहाँ सील्स के बारे में बेसिकली। यहाँ पर ये यूनिकॉर्न की सील मैंने दिखा दी है, ठीक है। और ये जो सील है ये काफ़ी बार मोहनजोदारो मूवी में भी दिखाई गई है। अगर आपने मोहनजोदारो मूवी नहीं देखी हो तो then I would request you कि एक बार देखो उसको, आपको काफ़ी सारी बातें जो हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में पता चलेंगी, ठीक है। तो अब ऐसे ही कई बार जो है सील्स पे पेड़ बना दी जाते थे, ह्यूमन फिगर बना दी जाती थी, कई बार गॉड की फिगर होती थी, ठीक है ना। और इसका एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल, एक तो एग्जाम्पल ये हो गया यूनिकॉर्न सील का हो गया, ठीक है। एक दूसरा एक एग्जाम्पल जो है सील का वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है पशुपति सील, जिसको हम, जिसको कुछ हिस्टोरियन कहते हैं कि ये फीमेल डीटी है, कुछ लोग कहते हैं ये पशुपति सील है। अब पता नहीं कि क्या है ये बेसिकली, ठीक है। लेकिन हम देख क्या क्या दिख रहा है हमें इसमें, हम ये देखते हैं पहले, ठीक है। एक साइड में तो हमें दिख रहा है हाथी, एक हाथी है, एक शेर है, दूसरी साइड में जो है एक राइनो है और एक बफलो है, ठीक है। और बीच में एक काइंड एक गॉड बैठे हुए हैं, जैसे कि एक जिनके हॉर्न्स हैं, दो हॉर्न हैं, ठीक है, और वो बीच में सेंटर में बैठे हुए हैं। तो यानी इसीलिए उसको कहा गया होगा कि पशुपति, मतलब जो ना कि head of the animals kind of, इसीलिए सील का नाम पशुपति रखा गया होगा। तो ये जो सील है काफ़ी इंपॉर्टेंट, मतलब एक एग्जाम्पल है, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, हर जगह आपको देखने को मिलेगा ये, ठीक है। कोई भी बुक पढ़ लो आप इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में, तो एक ही अच्छा एग्जाम्पल है, ये मेंशन करने का एग्जाम्पल है, you should mention it in your exam if you are writing an answer, ठीक है। तो ये जो सील्स होती थी बेसिकली 2500 से लेकर 1900 बीसी के आसपास जो हैं हमें मिली हैं, ठीक है, मतलब इस, इस डेट की हमें मिली हैं सील्स, क्योंकि 1900 तक जो है मतलब पीक सीजन जो है, पीक टाइम जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन का वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है ना, मतलब वो एंड सा ही काइंड ऑफ आ जाता है, मतलब कि जो उसका पीक टाइम था हड़प्पन इंडस वैली सिविलाइजेशन का वो अब डिग्रेड हो गया, वो लो हो गया, अब इतना ज़्यादा जो है ट्रेड नहीं होता, इतना ज़्यादा जो है व्या-, आ, मतलब क्राफ्ट्समैनशिप नहीं देखने को मिलती 1900 बीसी के बाद में, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पर बताई गई है। फिर मैंने कॉपर टैबलेट जो है मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि कुछ स्क्वायर में होते थे, कुछ रेक्टेंगुलर होते थे, लेकिन उस वही है, बस थोड़ा सा डिफरेंस ही है इन सील्स में और कॉपर टैबलेट्स में कि कॉपर टैबलेट्स जो है बेसिकली कई बार दोनों तरफ पिक-, दोनों तरफ पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट होती थी, ठीक है, दोनों तरफ पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट बना रखी है, या फिर कई बार एक तरफ पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट है या फिर और एक तरफ एनिमल की फिगर है। लेकिन most of the, uh, copper tablets में आप देखोगे कि जो एनिमल की फिगर है ना, जैसे कि कोई सींग का कोई, अ, यहाँ पर जानवर बना दिया, ठीक है, तो इस जानवर से रिलेटेड ही पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट आपको देखने को मिलेगी इसके पीछे, ठीक है ना, मतलब उस स्क्रिप्ट का जो है वो रिलेशन होगा उस एनिमल से, ठीक है। लेकिन जो नॉर्मली जो हम सील्स देखते हैं, ठीक है, नॉर्मली जो सील्स हमने देखी हैं अब तक, उनमें जो है बेसिकली उनमें ये चीज़ नहीं होती, अलग-अलग जो है वैरायटी मिलती हैं हमें इंस्क्रिप्शन की जो है उसमें वैरायटीज़ मिलती हैं, लेकिन कॉप-, कॉपर टैबलेट में जो है बेसिकली एनिमल्स से रिलेटेड होती हैं, ठीक है, जो एनिमल पोर्ट्रे किया गया है एक साइड पे, उसी के बारे में जो है दूसरी साइड पे इंस्क्रिप्शन हमें देखने को मिलती है, या फिर दोनों तरफ, दोनों तरफ भी कई बार होता है कि दोनों तरफ ही इंस्क्रिप्शन है, ठीक है, एनिमल की फिगर ही नहीं है, समझ रहे हो, कॉपर टैबलेट पे। तो ऐसा जो है बेसिकली ये सील्स के बारे में थोड़ा सा उस टाइम पे सीन था। आई होप बात समझ में आ रही होगी, सील्स की बात हमने अच्छे से कर ली है। अब आगे बढ़ते हैं पोट्री के बारे में, ठीक है। अब पोट्री देखो ना, कई टाइप की पोट्री मिली है हमें, ठीक है। एक है पॉलीक्रोम पोट्री जो काफ़ी रेयर है, ठीक है। दूसरी है इंसाइज्ड वेयर पोट्री, वो भी काफ़ी रेयर है, ठीक है।
एक तीसरी एक और मिली है हमें परफोरेटेड पोट्री, जो कि यहाँ पर दिखाई भी गई है। ये वाली जो है ना परफोरेटेड पोट्री, मतलब कि थोड़ा शरबत वगैरह बनाने के लिए ना, उसको घोलने के लिए काइंड ऑफ, तो वो उस उस काम के लिए जो है ये यूज़ होती होगी, ठीक है। यहाँ पर एक बड़ा सुराग बना रखा है और साइड में छोटे छोटे मोरे बना रखे हैं, यहाँ पे होल्स हैं, ठीक है। तो मतलब उसी उसी पर्पज़ के लिए उसको यूज़ किया जाता होगा होगा, ठीक है, परफोरेटेड पोट्री को। आई होप बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब जो पोट्री बेसिकली होती थी, ठीक है, ये तो स्पेशलाइज्ड पोट्री होगी, थोड़ी सी हमने बात करी परफोरेटेड की, लेकिन मोस्ट ऑफ द पोट्री जो हमें देखने को मिली है इस इस टाइम की, वो जो बनी हुई थी वो व्हील से बनी हुई थी, ठीक है ना। हैंडमेड जो है वो बहुत कम थी, ठीक है, हैंडमेड कम थी, व्हील की बनी हुई ज़्यादा थी। और जो पोट्री मिली है वो प्लेन ज़्यादा थी बल्कि, और पेंटेड जो थी वो कम थी, ठीक है ना। डिज़ाइनिंग वाली जो थी वो कम थी और प्लेन जो थी वो ज़्यादा थी। अब देखो जो डिज़ाइनिंग वाली होती है वो कैसी लगती है, ठीक है। ये देखो यहाँ पर जो दिख रहा है, ठीक है, क्या होता था कि बेसिकली ये जो पोट्री होती थी क्ले से बनती थी, ठीक है ना, क्ले से इसको बनाते थे। फिर इसके ऊपर जो है थोड़ा सा शाइनी रेड रेड कुछ रेड टाइप का पेंट या फिर ब्लैक कलर का पेंट इस पर मतलब जो अप्लाई करते थे ताकि ये इसको शाइनी लुक मिल जाए, ठीक है। और शाइनी लुक जो शाइनी लुक मिलने के बाद में इस पर ब्लैक कलर से देखो जैसे डिज़ाइन बना रखे हैं, ठीक है ना। ये ब्लैक कलर से जो है यहाँ पर मोटिफ होते या कोई ना मतलब पत्तों के पत्तों के हो गए या फिर कुछ जियोमेट्रिक डिज़ाइन हो गए, ठीक है ना, जैसे कि ये यहाँ पर दिख रहा है। तो ये जियोमेट्रिक डिज़ाइन ही आप कह सकते हो इनको। तो ऐसे डिज़ाइन बनाए जाते थे, ठीक है ना। यही यहाँ पर बता रखा है कि ग्लॉसी ब्लैक कलर का जो पेंट होता था उससे डिज़ाइन करा जाता था, और वो डिज़ाइन किस पे करा जाता था, रेड स्लिप पे। रेड स्लिप मतलब कि ग्लॉस एक शाइनी लुक देने के लिए, ठीक है, शाइनी लुक देकर और उस पर ब्लैक कलर का पेंट, ब्लैक कलर का डिज़ाइन जो यहाँ पर कर रखा है, ठीक है ना। पहले इसको क्ले से बनाया, क्ले के ऊपर थोड़ा रेड रेड जो रेड कलर का थोड़ा सा शाइनी लुक देने के लिए इसको उस पर पेंट किया और उसके ऊपर जो है ब्लैक कलर का डिज़ाइन जो है बनाया यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसी टाइप की जो है पोट्री हमें देखने को बेसिकली मिलती है। अलग अलग शेप की है, ऐसा भी नहीं कि एक शेप की है, अलग अलग स्टाइल की है, कुछ बड़ी है, कुछ छोटी है, बिल्कुल कुछ गोल है, ठीक है, कुछ ऐसी चोंच वाली है। तो मतलब अलग अलग टाइप की जो है पोट्री हमें देखने को मिलती है। और घरों की अगर बात करें हाउस होल्ड में, तो हाउस होल्ड में तो हर एक शेप की हमें देखने को मिलती है। आई थिंक ये हाउस होल्ड का ही एक फ़ोटो है, ठीक है ना, कि इतनी टाइप की हमें शेप देखने को मिल रही है। तो यही चीज़ हमें पोट्री के बारे में जानने को मिलती है हड़प्पन सिविलाइजेशन से, ठीक है। अब आगे बात करते हैं बीड्स और ऑर्नामेंट्स के बारे में। अब बीड्स और ऑर्नामेंट जो था, ठीक है, वो वो जो एक इंडस्ट्री जो थी बीड्स और ऑर्नामेंट्स की, वो काफ़ी बड़ी इंडस्ट्री थी, ठीक है ना। और वो हमें कैसे पता चलता है, हमें बहुत सारे ऑर्नामेंट मिलते हैं। अब अलग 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 चीज़ों के बने हुए हैं वो, कुछ बने हुए हैं मेटल के, जैसे कि गोल्ड के बने हुए हैं कुछ, ठीक है, कुछ कॉपर के बने हुए हैं, कुछ बने हुए हैं जेमस्टोन के, तो कुछ बने हैं बोन के या फिर क्ले के। तो अलग अलग जो है कि मटेरियल के ऑर्नामेंट्स हमें देखने को मिले हैं। ऑर्नामेंट्स यानी ज्वेलरी, ठीक है, कि कानों में कुछ पहनने का या फिर कुछ कड़ा कड़ा टाइप पहनने का, ठीक है, या फिर अपने मतलब जैसे एल्बो के ऊपर जो होता है एक एम्यूलेट काइंड ऑफ होता है उसको वो पहनने का, ठीक है ना। तो अलग अलग टाइप के ऑर्नामेंट्स होते हैं, हज़ारों टाइप के ऑर्नामेंट्स होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है हमें देखने को मिली है। कुछ तो कुछ जो ऑर्नामेंट्स थे वो यूनिसेक्स थे कि कोई भी पहन सकता था उनको, ठीक है, कि नेकलेस हो गया, जैसे नेकलेस जो है वो आदमी भी पहनते थे, औरत भी पहनती थी। फिंगर रिंग जो थी वो आदमी भी पहनते थे, औरत भी पहन सकती थी। लेकिन कुछ जो चीज़ें थी वो सिर्फ औरत ही पहनती थी, जैसे कि ईयर रिंग हो गए या एंकलेट हो गए, वो सिर्फ वुमेन विमेन ही पहनती थी। तो ऐसे जो है ना कि हमें मतलब भरमार रूप से जो है ज्वेलरी मिली है मोहनजोदारो में और लोथाल में, ठीक है। अब अलग-अलग, अलग-अलग चीज़ों से बनी हुई थी ये ज्वेलरी, जिसके, जिसके बारे में मैंने अभी आपको बता दिया, ठीक है। बहुत ही अच्छी तरह से क्राफ्टेड ज्वेलरी बनी थी ये, मतलब ऐसा नहीं कि काम चलाओ, मतलब कि ना कि मतलब ठीक है थोड़ा बहुत कर, जुगाड़ करके ऐसा बना दिया, ऐसा नहीं, अच्छी तरह से। और अच्छी तरह से कैसे, ये देखो, ये जो पिक्चर दिख रही है इसमें आप देख सकते हो कितनी प्रिसाइजली जो है, कितनी प्रिसाइजली कट किया गया है हर एक चीज़ को। देख रहे हो कितना छोटा-छोटा जो ऑब्जेक्ट हैं ये काटे हैं, ये कितने प्रिसीजन से काटे होंगे। तो मतलब जो इंडस्ट्री थी ये काफ़ी बड़ी इंडस्ट्री थी। और हरियाणा में जो फरमान, अ, फरमाना जगह जो है, ठीक है, वहाँ पे हमें एक सिमिट्री देखने को मिलती है, जब मतलब जहाँ पर डेड बॉडीज को दफनाया जाता है, तो डेड बॉडीज जो है वहाँ पर हम, उनके साथ में हमें ऑर्नामेंट्स देखने को मिले हैं, ठीक है। अब आपको याद होगा कि मेगालिथिक जो टाइम था, मेगालिथिक जो पीरियड था 1000 बीसी के आसपास, उसमें भी हमें जो है ऑर्नामेंट्स मिले थे, लेकिन वो आयरन के थे, ठीक है ना, बात याद ध्यान में होगी। लेकिन अभी जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन के टाइम तक आयरन अभी नहीं आया है, आयरन नहीं आया है यूसेज में, ठीक है। तो मतलब ऑर्नामेंट्स जो हैं डेड बॉडीज़ के साथ में भी हमें दफनाए गए देखने को मिल रहे हैं। और बीड, बीड इंडस्ट्री का एक अच्छा एग्जाम्पल अगर हम एविडेंस के तरह अगर पूछें तो देखो चानूदारो और लोथाल में हमें फैक्ट्रीज मिली हैं, ठीक है। वो फैक्ट्री जो है वो बीड की फैक्ट्रीज हैं, और उन, उन फैक्ट्रीज़ को देखने के बाद में हमें पता चलता है कि भाई बीड इंडस्ट्री जो थी वो कितनी बड़े स्केल पर आ, चल रही थी उस टाइम पे, ठीक है ना। क्योंकि देखो आप बन, आदमी को या औरत को जो है अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कुछ ना कुछ अच्छा पहनने की एक इच्छा होती है, ठीक है। सभी चाहते हैं कि हम कुछ नेकलेस पहने या कुछ फिंगर रिंग पहने या कुछ ऐसा पहने, कुछ स्पेशल पहने, ठीक है ना, अच्छा दिखने को, अच्छा फील होने को। तो इसीलिए जो है इस इंडस्ट्री को काफ़ी बढ़ावा दिया गया। और हम आगे बात भी करेंगे कि इनको, इन लोगों को फैशन की सेंस भी थी काफ़ी अच्छी, ठीक है। तो हम देखते हैं अभी आगे।
तो यहाँ पर यही बता रखा है कि जो बीड इंडस्ट्री थी एक अलग-अलग जो है, अ, स्टोन्स जो हैं, जेम स्टोन जो है उनसे बनती थी, अलग-अलग तरह से बीड बनते थे, ठीक है। स्टेटाइट के हो गए, टर्कोइस के हो गए, लपीस लजूली के, क्वार्ट्ज, क्रिस्टल, तो अलग-अलग जो मटेरियल हैं उनके बीड्स बनाए जाते थे और अलग-अलग शेप में बनाए जाते थे। कुछ डिस्क शेप हैं, कुछ स्फेरिकल हैं, कुछ सिलेंड्रिकल हैं। देखो यहाँ पे दिख रहा है ये सिलेंड्रिकल है, ठीक है। ये जो है यहाँ पर सर्कुलर शेप में भी दिख रहे हैं, समझ रहे हो। यहाँ पर ये डिस्क शेप में है, समझ रहे हो। तो अलग-अलग शेप में जो है हमें, अ, बीड्स देखने को मिलते हैं। अब ये हो गई भाई, अ, उसकी बात, बीड्स की बात, ठीक है। अब आगे हम बात करते हैं, यहाँ तो यही बता रखा है, बीड्स के बारे में ही बता रखा है, जस्ट हैव अ लुक, ठीक है। मैंने सब कुछ ऑलमोस्ट बता दिया आपको। अब एक और चीज़ है, हमें क्या देखने को मिल रहा है यहाँ पर, हमें स्पिंडल वोल्स देखने को मिलते हैं। स्पिंडल वोल क्या होते हैं, बेसिकली एक सर्कुलर टाइप का एक ऑब्जेक्ट होता है सर्कुलर, जिसको हम स्पिनिंग, स्पिनिंग में यूज़ करते हैं, ठीक है। ऐसे ना आपने कभी स्पिनिंग अगर, अ, स्पिनिंग करते हुए किसी औरत को देखा होगा तो आप उस, उसके हाथ में आपने देखा होगा कि एक डंडा सा है और उसके उप-, उसके ऊपर एक छोटा सा ना कि एक वुडन टाइप का या गोल तरह की डिस्क सी है, छोटी सी डिस्क होगी। तो वो जो डिस्क होती है ना वो स्पिंडल वोल बोलते हैं उसको। तो स्पिंडल वोल जो है हमें काफ़ी सारे, अ, उस, अ, घरों पे, घरों में, घरों के अंदर देखने को मिले हैं। अब स्पिंडल वोल का यूज़ किस लिए होता है, वो कॉटन कुछ बनाने के लिए तो होता है, कपड़े कपड़े को स्पिन करने के लिए, थ्रेड को स्पिन करने के लिए तो होता है। अब थ्रेड स्पिन किस लिए होगा, ताकि कपड़ों, कपड़े बनाएं। तो इसीलिए मतलब कॉटन और जो वूल है उसकी स्पिनिंग काफ़ी, अ, बड़े उस पे, बड़े, अ, स्केल पे हमें देखने को मिलती है घरों में, ठीक है ना, क्योंकि स्पिंडल वॉल्स इतने सारे मिले हैं तो यानी स्पिनिंग भी काफ़ी अच्छी तरह, अच्छी उसमें स्केल पर होती थी, ठीक है। कॉटन की और वूल की, मतलब कॉटन और वूल के जो क्लोथ हैं वो पहनते थे वो लोग, ये कहने का मतलब है यहाँ पर, ठीक है। अब जो उनके पहनने का जो क्या पहनते थे बेसिकली वो, ठीक है, ये तो हो गया कॉटन और वूल के कपड़े पहनते थे। अब क्या पहनते थे वो, बेसिकली पहनते थे दो, अ, दो पीस में उनके कपड़े होते थे, एक तो ऊपर, ऊपर का शरीर ढकने के लिए और एक नीचे का शरीर ढकने के लिए, ठीक है। ऊपर पहनते थे वो शॉल टाइप। अब शॉल टाइप आपने, हमने देखा है अभी स्टैचू में हमने देखा था ऊपर पहले, यहाँ पर देखो ये शॉल टाइप ही इस प्रीस्ट को उन्होंने पहना रखी है, ठीक है, शॉल ही है ये, ठीक है। ट्रेफॉइल पैटर्न मतलब फूलों जैसा पैटर्न यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है, ट्रेफॉइल पैटर्न बोलते हैं इसको, ठीक है, जियोमेट्री थोड़ा सा फूलों जैसा। तो ये ट्रेफॉइल पैटर्न में जो हमें शॉल देखने को मिल रही है ये ऊपर के रीजन को ढक रही है इसके, ठीक है, शरीर के, और नीचे के रीजन को ढकने के लिए धोती। तो आपने सुना होगा कि मतलब शॉल, वो नीचे धोती और ऊपर भी जो है लोग, मतलब अलग-अलग, आपने देखा होगा अब भी पहनते हैं, बहुत सारे लोग अब भी पहनते हैं सदर्न इंडिया में। तो अब भी आप देखोगे काफ़ी सारे लोग जो है नीचे धोती पहनते हैं और ऊपर अलग कपड़ा पहनते हैं।
तो इस तरह से उनके कपड़े होते थे, ठीक है। अब उनको फैशन की सेंस भी काफ़ी अच्छी थी, लिपस्टिक भी लगाते थे वो, सिनाबार का यूज़ करते थे, cinnabar like face paint kind of उसका as a face paint use करते थे। अभी भी अगर आप देखोगे, ठीक है, अगर आप विमेन को देखोगे तो वो जो मेकअप करती हैं कुछ थोड़ा सा आ, मतलब white white kind of powder जो है थोड़ा सा फेस पर अप्लाई करती हैं, तो उस तरह से जो है वो भी यूज़ करते थे उस टाइम पर, ठीक है। सिनाबार का यूज़ करते थे, लिपस्टिक का यूज़ करते थे, आईलाइनर भी यूज़ करते थे। तो मतलब उनको फैशन की सेंस भी काफ़ी थी। और फैशन की सेंस देखो आपको स्टैचू से भी पता चल रही होगी, ठीक है ना। हमने ये वाला जो स्टैचू देखा था यहाँ पर ऊपर, इसमें भी देखो फैशन सेंस है, मतलब ना बंदे को फैशन सेंस है कि देखो बियर्ड कैसे कट कर करवा रखी है, ठीक है, लाइनिंग है बिल्कुल ना, मतलब ऐसा नहीं कि उबड़ खाबड़ बियर्ड है। तो मतलब कि फैशन की सेंस थी इन लोगों को कि कैसे भाई मतलब ना कि अच्छा दिखना है, ये भी इनका मतलब एक चाव था। तो ये हमने कर ली फैशन की बात, ठीक है। लिपस्टिक लगाती थी वुमेन और आईलाइनर वगैरह लगाती थी, तो ये सारा फैशन के बारे में हो गया है। अब धोलावीरा के बारे में थोड़ा सा बता रखा है कि धोलावीरा में हमें देखने को मिलता है कि काफ़ी सारे जो स्ट्रक्चर्स हैं वो स्टोन के बने हुए हैं, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ तक एंड ऑफ द चैप्टर, ठीक है। हमने ऑलमोस्ट सब कुछ कवर कर लिया, ऑलमोस्ट क्या हमने सब कुछ कवर कर ही लिया है, ठीक है। ये थोड़े टेराकोटा की यहाँ पे टॉयज़ दे रखे हैं, जैसे कि हमने पहले बात करी है, टेराकोटा के टॉयज़ होते थे, डिस्क होती थी, या फिर मदर गॉडेस की हमने फ़ोटो देखी है अभी नीचे थोड़ी देर पहले। तो सारी जो चीज़ें हैं हमने इस चैप्टर में पढ़ ली हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो है ना कि नीचे थोड़े से यहाँ पर इमेजेस दे रखी हैं, डांसिंग गर्ल, गर्ल की है ये, ये बुल की है, हमने इन दोनों की बात कर ली है, टोर्सो की हमने बात कर ली, ये जो है पोट्री की है। यहाँ पर मैंने जैसे बताया ना कि ज्योमेट्रिक पैटर्न या फिर मतलब फूलों का कोई डिज़ाइन हो गया ब्लैक कलर से, ये क्ले की बनी हुई है पोट्री, ये व्हील मेड बनी है पक्का, ये देखा है व्हील मेड बनी है, और इसके ऊपर ब्लैक कलर के जो डिज़ाइन बना रखे हैं, ठीक है ना। तो क्ले की पोट्री बनी है और उसके ऊपर ब्लैक कलर का डिज़ाइन कहाँ बनी है, मोहनजोदारो में, ठीक है, पेंटेड अर्थ अर्थनवेयर। तो मतलब इसके बारे में भी हमने देख लिया, मदर गॉडेस की हमने पिक्चर पहले देख ली थी, तो सारा कुछ कवर हो गया यहाँ पर, ठीक है ना। तो आई होप कि आपको कोई डाउट नहीं होगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया, लेकिन देखो मैं चाहता हूँ कि अच्छे से एक्सप्लेन करूँ, हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन करूँ, कोई छूटे ना, ठीक है। मैं इस वीडियो को छोटा वीडियो भी बना के मतलब आपको बता सकता हूँ, ठीक है, लेकिन 20 मिनट का हो गया, 10 मिनट का हो गया, लेकिन फिर उसमें वही बात होगी कि मैं अच्छे से आपको नहीं बता पाऊँगा, आपके, आपके पास काफ़ी सारे डाउट्स रह जाएंगे, फिर दिक्कत होती है, ठीक है ना। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अच्छे से बताऊँ, सारे पॉइंट क्लियर करूँ, एक एक बात को क्लियर करूँ, फिर अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं उसके लिए एक नया वीडियो आपके लिए बना दूंगा, ठीक है। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, दैट इज चैप्टर 3। तब तक के लिए take care, bye bye, study well, जय हिंद।